हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके ही YouTube channel INVEST FOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम बात करने वाले how to apply for right issue. Right issue की बात कर लीजिए, how to apply for IPO, how to apply. अभी हम राइट इशू की बात करेंगे, ओके, बट आप अगर IPO के अप्लाई करना चाहते हैं तो IPO भी इस मेथड से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है वो स्टेप्स मैं आपको दिखाऊंगा, ओके, आप उस स्टेप्स को फॉलो करिएगा तो इजीली आप राइट इशू के लिए एप्लीकेबल होंगे। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, और वो भी किसके थ्रू, ASBA. ASBA के थ्रू। ASBA क्या होता है? ASBA एक ऐसा मेथड है, ओके, जो आपका बैंक है, ओके, वो प्रोवाइड करता है। किसके लिए? सेबी उसे ऑथराइज करता है और उसके थ्रू आप IPO में या एक Share Bazaar में जो भी इवेंट्स होते हैं उसमें आप पार्टिसिपेट कर, कर सकते हैं, जैसे कि बाईबैक। इसके अलावा आप कोई बॉन्ड वॉन्ड परचेज करना चाहते हैं उस वो भी उसके थ्रू हो जाते हैं, एज वेल एज IPO और यहाँ पर राइट इशू। तो मोस्टली अभी बात करने वाले IPO और राइट इशू ही मोस्टली लोग अप्लाई करते हैं, तो आप उसी चीज पे ध्यान दीजिएगा। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, जानेंगे इस, इस पूरे मेथड को, इस क्राइटेरिया को। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा, INVEST FOREVER चैनल आपका चैनल है, आपकी ही जिम्मेदारी है इस चैनल को आगे बढ़ाना, आगे बढ़ाना और केवल आगे बढ़ाना, ताकि हम जो information आपको पास ऑन करते हैं उसके बिहाफ पे आप सीख सके। और बहुत सारी चीजें यहाँ पर आपको फ्री में सिखाई जाती है, जो कि यहाँ पर लोग पैसा लेके यहाँ पर आपको बताते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ेंगे, बट एक चीज और, यहाँ पर्टिकुलर नंबर दे रखे हैं, अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं इन नंबर्स पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी वीडियोस को जाके देखिए, शेयर करिए, जितना आप शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, जितना आप लाइक करेंगे याद रखिए उतनी बेहतरीन वीडियो और आती रहेंगी और आपको एजुकेट करते रहेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो how to apply for the right issue through ASBA. ASBA की बात कर रहे हैं, तीन तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको तीनों मेथड बता देता हूँ। सबसे पहले आप चाहे तो LinkinTime की साइट पे आप जाएंगे, ओके, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। बट अभी LinkinTime की साइट पे आ रहा है इशू, ओके, यहाँ पर LinkinTime की साइट पे आके आ रहा है इशू आ रहा है। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पर अब हम देखते हैं तो यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन नहीं आ रहा, यहाँ पर सीधे प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पर इसलिए ये ऑप्शन आता है। तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा, यहाँ पर जाइएगा LinkinTime पे, यहाँ पर देखिए राइट इशू का यहाँ पर डालेंगे तो राइट इशू आ जाएगा। यहाँ पर और समझा देता हूँ थोड़ा सा, ताकि आप अगर करना चाहे तो आप अकेले कर सकते हैं। तो राइट इशू LinkinTime पे गए, ओके, यहाँ पर आपने यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्मेट प्लेन पेपर पे आपने क्लिक किया, जो कम जिसका राइट इशू आप अप्लाई करना चाहते हैं राइट इशू पे आपने क्लिक किया, यहाँ पर आ जाता है मेक पेमेंट का ऑप्शन, वो अभी आ नहीं रहा है। I think there is some technical error जिसकी वजह से वो ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो एक ऑप्शन ये हो गया। दूसरा ऑप्शन क्या होता है, और अगर मेक पेमेंट का आएगा तो आप मेक पेमेंट पे आपको यहाँ पर क्लिक करके मैं पेमेंट कर दीजिएगा और आपका राइट इशू में अप्लाई हो जाएगा। ये तो हो गया ऑनलाइन, कुछ बैंकिंग डिटेल्स होगी वो आप यहाँ पर फिल कर दीजिएगा जब अप्लाई करेगा। एक लिंक दे दूंगा आई बटन पे, उस वीडियो को देख लीजिएगा तो आपको सारी की सारा मेथड पता चल जाएगा कि कैसे आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं इसके थ्रू जो मैं मेथड आपको बता रहा हूँ। दूसरा मेथड यहाँ पर ही दे रखा है, देखिए एप्लीकेशन फॉर्म। ओके, यहाँ पर ईमेल आईडी डाल दीजिए या अपनी डीमैट की डिटेल्स डाल दीजिए। ओके, वो यहाँ पर डीमैट नंबर डाल देंगे तो ये सबमिट करेंगे तो पूरी डिटेल्स आ जाएगी कितने राइट इशू आपको अप्लाई हुए, सॉरी आपको अलॉट हुए, उस अलॉटमेंट के बेसिस पे आप यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर राइट इशू के लिए यहाँ फॉर्म निकल आएगा, फॉर्म को फिल करिएगा। फिल करके जिस बैंक पे आप आप जाइएगा, आपका जिसमें अकाउंट हो, और जाके वो दे दीजिएगा और कह दीजिएगा कि राइट इशू में अप्लाई करना है, जैसे IPO में अप्लाई करते हैं, वो आपके पैसों को फ्रीज कर देंगे और आपका यहाँ पर ये अप्लाई हो जाएगा। तो दो तरीके तो ये हो गया। अब तीसरा तरीका आपको बता रहा हूँ जो कि यहाँ पर सबसे कारगर है, सबसे बेहतरीन है, ASBA. तो यहाँ पर देखिए list of ASBA, okay, ASBA bank, तो काफी बैंक है जो ASBA को सपोर्ट करते हैं, कुछ बैंक है जो ASBA को सपोर्ट नहीं करते। एक बार यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा तो यहाँ पर डिटेल्स आ जाएगी कि ASBA के कौन कौन से बैंक है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, मेरा HDFC अकाउंट में अकाउंट है, तो HDFC ASBA को सपोर्ट करता है। तो एक एक करके हम इस मेथड को जानेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर कुछ स्क्रीनशॉट मैंने लेके रख रखे हैं, okay, just because of security purpose. तो देखिए आप जैसे ही अकाउंट में जाएंगे अपने, ओके, यहाँ पर आपने नेट बैंकिंग ऑन करेंगे, नेट बैंकिंग में यहाँ पर है अकाउंट, ओके, अकाउंट में यहाँ पर दे रखा है रिक्वेस्ट, अकाउंट में रिक्वेस्ट दे रखा है, रिक्वेस्ट पे क्या करना है आपको, करना है क्लिक। जैसे ही आप यहाँ पर रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे, ओके, रिक्वेस्ट में क्लिक करेंगे तो उस पर नीचे जाइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दे रखा होगा, कौन सा ऑप्शन दे रखा है, IPO and right issue new. तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे और कुछ डिटेल्स और यहाँ पर क्लिक करने के लिए कहेगा वो क्लिक कर देंगे और जैसे ही प्रोसेस करेंगे तो आपको एक पेज और ओपन होके आएगा। उस पेज से रिलेटेड मैं आपको और दोबारा बता देता हूँ। ओके, यहाँ पर उस पेज पे आप ही जाइएगा और जैसे ही आप यहाँ पर उस पेज पे जाएंगे तो देखिए ऐसा कुछ लिखा आएगा और यहाँ पर देखिए अलग अलग ग्रुप का, जैसे industrial limited, okay, Bhagirathi chemical industry, यहाँ पर इनके कुछ आता हुआ दिखाई दिया, रिनाउंस कैन, यहाँ पर सब चीज से रिलेटेड आपका अप्लाई आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, ASIAN GRANITO, देखिए ASIAN GRANITO इंडिया, ओके, यहाँ पर हमें क्या करना है, इसका राइट इशू में अप्लाई करना है। तो यहाँ पर डाउनलोड और अप्लाई, यहाँ पर प्रोस्पेक्टस पढ़ना है तो डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा, सारी की सारी डिटेल्स ऑलरेडी बता रखी है, आई बटन पर लिंक दे दूंगा तो वीडियो को देख लीजिएगा तो और पता चल जाएगी। और अप्लाई करना है तो यहाँ पर अप्लाई पे क्या करना है आपको क्लिक, जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपको एक पेज ओपन होगा जो कि यहाँ पर कुछ डिटेल्स भरी होंगी, आपकी पर्सनल डिटेल्स भरी होंगी, बट आपको उस पर नहीं जाना, आपको यहाँ पर ये डिटेल्स पे जाना है। अब आपका अकाउंट किसमें है, वो आपको देखना पड़ेगा। जैसे आ, किसी का ज़ेरोधा में, किसी का H D F C, sorry किसी बैंक के साथ में अकाउंट है, डीमैट अकाउंट की बात कर रहा हूँ, किसी की, किसी का अकाउंट है एंजल ब्रोकिंग, किसी का है अपस्टॉक, किसी का है, अलग अलग प्लेटफॉर्म पे ब्रोकर के साथ यहाँ पर अकाउंट होते हैं। मेरा है ज़ेरोधा में। ओके, ज़ेरोधा में मोस्टली क्या है, यहाँ पर आपको उनका ज़ेरोधा का जो डिपॉजिटरी यूज करता है ज़ेरोधा, वो करता है सीडीएसएल की। ओके, आप वो ये कैसे पता लगेगा, ये पता लगेगा या तो आप अपने कस्टमर केयर को फोन कर लीजिएगा, मेल कर लीजिएगा, या सेटिंग में जाइएगा। जैसी सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर सीडीएसएल ही लिखा आता है। उनकी सेटिंग्स में कैसे जाना है, देखिए डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग्स होती है। ओके, एंजल ब्रोकिंग में एप्लीकेशन में जाइएगा, सेटिंग्स में जाइएगा, पूरी डीपी की डिटेल्स होगी, आपके अकाउंट की डिटेल्स होगी, आपका डीपी अकाउंट नंबर होगा, बीओ नंबर होगा, सब चीज वहां पर डिटेल्स दे रखी होंगी। बट अगर ज़ेरोधा में है, ज़ेरोधा में वहां लिखा रहता है CDSL as well as DP name और DP ID, okay, beneficiary account number जो बीओ नंबर होता है, वो सब चीज यहाँ पर लिखा रहेगा। तो आपको करना क्या है, ओके, तो अगर आपका ज़ेरोधा में है और, और आपको यहाँ पर डीपी आईडी नहीं पता, डी ज़ेरोधा का किसमें है, डिपॉजिटरी में, सीडीएसएल में, तो आपको क्या करना है, सीडीएसएल में क्लिक। अब यहाँ पर कुछ डिटेल्स भरनी है, जैसे कि यहाँ पर डिपॉजिटरी नेम, डिपॉजिट, और यहाँ पर जैसे एचडीएफसी का होगा तो एचडीएफसी में अगर आपका डीमैट अकाउंट है तो एचडीएफसी बैंक ही होगा। ओके, अगर आईसीआईसीआई में तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज होगा। ओके, यहाँ पर किसी का ज़ेरोधा में है तो आपको क्या लिखना है, ज़ेरोधा लिख देना है। ओके, यहाँ पर क्या लिख देंगे, ज़ेरोधा। किसी का यहाँ पर आ, किसी एंजल ब्रोकिंग में होगा तो एंजल ब्रोकिंग लिखना है। ओके, आ, यहाँ पर इस तरीके से आप यहाँ पर डीपी नेम लिख दीजिएगा। तो मेरा जैसे ज़ेरोधा में है भी है और मेरा एंजल ब्रोकिंग में भी है, तो यहाँ पर जो आपको लिखना है वो लिख लीजिएगा। अब क्या करना है आपको दूसरा मेथड, और इसके बाद यहाँ पर भरना है ये डीपी आईडी। तो डीपी आईडी कैसे भरेंगे, डीपी आईडी भरने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। ओके, आपको अपने कंसोल में जाना है। मैं आपको एक डेमो दिखा रहा हूँ। कंसोल में जैसे ही जाएंगे, कंसोल में डैशबोर्ड, डैशबोर्ड में अकाउंट, अकाउंट में यहाँ पर डीमैट, ओके, यहाँ पर डीमैट दे रखा है, डीमैट में क्लिक करेंगे, डीपीआईडी और बीओआईडी, ये देखिए यहाँ पर दे रखा है डीपीआईडी बीओआईडी। तो दोनों को यहाँ पर डीपीआईडी और बीओआईडी दोनों मिक्स करके आपको कहाँ लिख देना है, यहाँ पर लिख देना है। और जैसे आप यहाँ पर फिल कर देंगे, ओके, तो यहाँ पर आपको जाना है नीचे। नीचे जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर कितने शेयर के लिए बिड करना है, जैसे कि आपके पास अगर तीस शेयर थे तो सैंतीस शेयर मिले तो आप थर्टी सेवन शेयर लिख देंगे। ओके, थर्टी सेवन के हिसाब से यहाँ पर प्राइस आ जाएगा। ओके, यहाँ पर देखिए तिरसठ रुपए के हिसाब से प्राइस था, कट ऑफ प्राइस, तो उसका पेमेंट आ गई तेईस सौ इकतीस रुपए। ओके, और तेईस सौ इकतीस पे आके आप अगर यहाँ पर I agree करके प्रोसीड कर देंगे तो यहाँ पर आपका बैंक में पैसे होने चाहिए इतने जितने पैसे हैं, जितने के आई राइट इशू के लिए अप्लाई कर रहे हो, और वो पैसे क्या हो जाएंगे आपके, हो जाएंगे फ्रीज। ओके, वो आप यूज नहीं कर पाएंगे और उसकी जगह आपको दस तारीख के बाद वो पैसे कट जाएंगे और आपके अकाउंट में आ जाएंगे शेयर। और अगर आप कैंसिल करना चाहते हैं तो ये जैसे ही प्रोसीड करेंगे वहां एक कैंसिल का भी ऑप्शन होगा, तो आप अगर कैंसिल करना चाहते हैं कैंसिल कर लीजिएगा, अगर आप कैरी ऑन करना चाहते हैं कैरी ऑन कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर है, ओके, यहाँ पर अगर मैं प्रोसीड कर देता हूँ तो यहाँ पर मैंने डीपीआईडी लिखी नहीं थी ऊपर, ओके, तो यहाँ पर आप ज़ेरोधा और डीपीआईडी अगर आप डाल देंगे तो यहाँ पर प्रोसीड का ऑप्शन आ जाएगा। डीपीआईडी क्या होती है वो ऑलरेडी मैं यहाँ पर बता चुका हूँ, and dashboard account as well as यहाँ पर डीमैट, डीमैट में यहाँ पर डीपीआईडी और बीओआईडी ये आपको यहाँ पर डाल देना है। और जैसे ही आप यहाँ पर डाल देंगे और ये डिटेल्स भर देंगे, प्रोसीड करेंगे, ये सारी की सारी आपका आगे बढ़ा देगा और आपके पैसे वहां पर हो जाएंगे फ्री। ये सी एफ नंबर और फैसिलिटी कोड, इसकी कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, आपके पैसे यहाँ पर कट जाएंगे और 10 तारीख के बाद आपके अकाउंट में जब भी वो लिस्ट होंगे, राइट इशू शेयर जब लिस्ट होंगे तो आपके अकाउंट में, आपके डीमैट अकाउंट में वो शेयर आते हुए नजर आ जाएंगे। अब एशियन टाइल्स गिरता हुआ नजर आ रहा है, कंटिन्यूअसली गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो एक बात कहूंगा कि बड़े बड़े शेयर, अल्ट्राटेक की बात कर लीजिए, ओके, आज कितने कितने रुपए पे चल रहा है यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। अल्ट्राटेक, अल्ट्राटेक अल्ट्राटेक सीमेंट कभी ये शेयर अगर देखे, ओके, आज की डेट में ये पैंसठ रुपए पे चल रहा है और यहाँ पर आठ हजार रुपए तक जाता हुआ दिखाई दिया है। कभी ये शेयर हजार रुपए पे हुआ करता था, आठ सौ रुपए पे हुआ करता है, आठ सौ के बाद दो सौ रुपए पे आया, दो सौ के बाद इसने आठ हजार की जर्नी करी है। इन्फोसिस की बात करें, इन्फोसिस का भी यहाँ पर आठ सौ रुपए पे शेयर हुआ करता था, आठ सौ के बाद ये शेयर यहाँ पर कुछ चालीस पचास रुपए पे आया और फिर उसके बाद यहाँ पर अठारह सौ रुपए ट्रेड कर रहा है। तो इसी तरीके से जर्नी होती है। ओके, कभी कोई भी चीज लगातार नहीं बैठती और कुछ भी ऊपर नीचे चलता रहता है और इस मौके का हमेशा फायदा उठाना चाहिए। तो याद रखिए एक बेहतरीन कंपनी है, fundamentals ऑलरेडी समझ आ चुका हूँ। ये शेयर एक दिन, दो दिन, चार दिन, छह महीने के लिए नहीं है। इस इसे अब अगर आप खरीद रहे हैं तो इसे कम से कम चार पांच साल के लिए भूल जाइएगा। क्यों? क्योंकि चार साल पांच साल में आपको रिटर्न ये दस बीस पचास परसेंट नहीं देगा। चार पांच साल में आपको रिटर्न जो ये देने वाला है, आपको रिटर्न मिलेंगे इतने, ओके, बेहतरीन आठ सौ नौ सौ परसेंट के रिटर्न मिलेंगे और आपका पोर्टफोलियो जो अभी नेगेटिव में है वो प्रॉफिट में आता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन एक बेहतरीन गिरावट होती हुई दिखाई दी, ओके, दस ग्यारह परसेंट और नीचे जाके लगभग चौसठ रुपए पे। और हमें अभी अगर ये चौसठ रुपए पे होता ना तो याद रखिए मैं एशिया मैं यहाँ पर राइट इशू के लिए अप्लाई नहीं करता, क्योंकि राइट इशू में भी हमें मुझे ज़्यादा पैसे देना पड़ रहा है। बट मैंने आज की डेट में कुछ शेयर यहाँ पर नीचे आया था तो मैंने यहाँ पर बाइंग की है और ये तिरसठ चौसठ रुपए पे आता हुआ दिखाई दिया था। एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी थी जिसने भी लिया। शेयर को जबरदस्ती गिराया जाता है, fundamentals दिखा चुका हूँ और जितना भी पैसा होगा ये कहीं ना कहीं कैपेक्स में यूज करने वाले हैं और जिस तरीके से बिजनेस को एक्सपेंड कर रहे हैं, बस थोड़ा सा उस कैपेक्स को जैसे ही रिजल्ट आना शुरू होगा तो एक बेहतरीन रिटर्न ये कंपनी देती हुई नजर आएगी। और आज के दिन में एक कैंडल बनती हुई नजर आई है, एज वेल एज यहाँ पर एक सपोर्ट लेती हुई नजर आई है, एक लॉन्ग टर्म सपोर्ट लेते हुए नजर आई है। दो हज़ार चौदह का यहाँ पर एक सपोर्ट लेती हुई नजर आई है। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मैं दिखा देता हूँ, तो देखिए दो हज़ार चौदह का एक सपोर्ट लिया है, ओके, आठ जुलाई दो हज़ार चौदह में इस रेट पे चल रहा था। आज दोबारा यहाँ पर आठ साल बाद ये शेयर नीचे आया है और यहाँ से एक कैंडल बनाई है इसने, हैमर, याद रखिए एक कैंडल बनाई है हैमर। और जब भी हैमर बनता है तो एक जंप देखी जाती है शेयर में, तो ये जंप कितनी हो सकती है वो डिपेंड करेगा। ओके, शायद 118 तक जंप हो या लगातार ये धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके यहाँ पर हमारा जो टारगेट है सात सौ इक्यासी, सात सौ इक्यासी परसेंट के रिटर्न, सात सौ इक्यासी परसेंट के रिटर्न तक शायद ये जाता हुआ दिखाई दे और यहाँ पर फिर रुकेगी नहीं चीजें। अच्छे रिटर्न्स आएंगे, अच्छे रिजल्ट आएंगे तो अच्छे रिटर्न भी मिलते हुए नजर आएंगे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। ASBA के थ्रू कैसे अप्लाई करते हैं वो सारी डिटेल्स मैंने आपको साथ यहाँ पर शेयर कर दी है। ASBA के थ्रू जाइए, अपने बैंक में जाइए, अपने नेट बैंकिंग में जाइए, डिफरेंट अकाउंट है, आईसीआईसीआई या, या दूसरा कोई अकाउंट है वहां जाइए। ओके, यहाँ पर लिस्ट दे रखी थी एसबीआई वगैरह सब में आपको पता चल जाएगा कैसे अप्लाई करना है। और फिर भी नहीं होता तो LINKINTIME ये टेक्निकल इशू आ रहा है, जैसे ये टेक्निकल इशू यहाँ पर खत्म होगा तो मैं एक और वीडियो बनाऊंगा। फिर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, आई बटन पे लिंक दूंगा, तो इन दोनों आई बटन की लिंक का आप यूज करना और उनसे चेक करना और यहाँ पर आप उसके थ्रू इजीली यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर आप एक पेमेंट करके ऐसे कर सकते हैं या फिर पे एप्लीकेशन फॉर्म लेके बैंक में जा सकते हैं। तो डिजिटल वे भी है, फिजिकल वे भी है, आप जो करना यूज करना चाहे यूज कर सकते हैं। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो याद रखिए, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और नंबर पे आप हमें कॉन्टैक्ट करके हमारी सर्विस का लाभ भी उठा सकते हैं। So thank you so much, God bless.